हेलो दोस्तों, नमस्कार। तो कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। स्वागत है आपका sharma reasoning classes के अंदर। दोस्तों RBSE यानी कि Rajasthan board of secondary education ने एग्जाम्स के बारे में अपडेट दे दिया है 2021 का। तो दोस्तों, कई लोग कह रहे हैं कि दसवीं बारहवीं परीक्षाएं जो हैं वो रद्द हो चुकी हैं। परीक्षाओं को लेकर शिक्षा मंत्री ने कुछ अलग ही बयान दिया था, वो हम आज की इस वीडियो में पूरा डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को पूरा देखना और सही तरह से जानना कि क्या है पूरा मामला, क्या आप लोग कहीं गलतफहमी में तो नहीं है कि आपको प्रमोट कर दिया गया है। तो आप लोग इस वीडियो को पूरा देखना, क्योंकि दोस्तों यूट्यूब पे काफ़ी सारे चैनल फेक न्यूज़ भी देते हैं और काफ़ी सारे चैनल रियल न्यूज़ भी देते हैं, ठीक है ना। और हम जो आपको न्यूज़ देते हैं वो बिल्कुल फैक्चुअल है। हमने CBSE की परसों एक वीडियो बनाई, कल भी एक वीडियो बनाई, जो भी हमने फैक्ट बताए वो बिल्कुल सही फैक्ट थे। हमने पहले कहा था एग्जाम्स कैंसिल होने के चांसेस है, फिर हमने कहा कि नाइन्थ टेंथ और इलेवंथ के बेस पे आपको प्रमोट किया जा सकता है, वही हुआ दोस्तों, ठीक है ना। तो फैक्ट्स के साथ वीडियो लेके आता हूँ मैं हमेशा, आपकी जो भी वीडियो है वो फैक्ट्स के साथ रहेगी, चाहे वो board exams की हो चाहे वो अलग एग्जाम्स की हो। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं वीडियो को, तो बिल्कुल लास्ट तक देखना और सभी लोगों तक शेयर जरूर कर देना, ठीक है ना। दोस्तों RBSE का एग्जाम अपडेट कल ही मीटिंग हुई है, ठीक है ना, कल ही मीटिंग हुई है तीन घंटे की, जिसके अंदर RBSE ने अपना अपडेट दे दिया है। जैसा दोस्तों मैंने आपको पहले बताया था कि पहले CBSE अपडेट देगा, जैसा हमारे माननीय शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह डोटासरा जी जो हैं राजस्थान के शिक्षा मंत्री, उन्होंने कहा था कि जैसे ही CBSE को अपडेट देगा <clears throat> उसके बाद RBSE जो है अपनी बैठक करके अपडेट देगा। CBSE का अपडेट आना था एक जून को, जो कि आया दो जून को, ठीक है ना, क्योंकि मीटिंग के अंदर जो है आर्ग्यू हुए थे, जिसके अंदर कोई फैसला सेटिस्फैक्ट्री नहीं था और ना ही CBSE के पास कोई सेटिस्फैक्ट्री जवाब था, ठीक है। तो वो आया दो जून को। दो जून को आते ही, इसके फैसले के आते ही RBSE ने अपना अपडेट दे दिया। RBSE जो है, मैंने आपको पहले ही कहा था कि जब सेंट्रल गवर्नमेंट जब अपना अपडेट दे देती है ना, तो स्टेट गवर्नमेंट को देना ही पड़ता है। यानी कि जो CBSE है वो सेंट्रल गवर्नमेंट का बोर्ड है, तो जब CBSE ने अपडेट दे दिया तो RBSE को तो अपडेट देना ही पड़ेगा, ठीक है ना। तो क्या है दोस्तों, RBSE ने भी अपना अपडेट दे दिया है। इसको लेकर के शिक्षा मंत्री जी ने जो है वेरीफाई कर दिया है इस बयान को। शिक्षा मंत्री कौन? गोविंद सिंह डोटासरा जी ने। राजस्थान के शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह डोटासरा जी ने कल ट्वीट भी किया है और उन्होंने ऑफिशियली भी बताया है कि हमने जो है अपडेट दे दिया है राजस्थान बोर्ड का, ठीक है ना। उन्होंने सीएम के साथ मीटिंग की, मीटिंग के अंदर उन्होंने डिस्कस किया था कि सर CBSE ने जो है अपडेट दे दिया, अब अपने को क्या करना चाहिए। तो सीएम ने जो है सारी बात जो है शिक्षा विभाग के ऊपर थोप दी कि शिक्षा विभाग जैसा उन्हें उचित लगे वैसा वो कर सकता है, ठीक है ना। तो शिक्षा मंत्री जी ने क्या कहा है, शिक्षा मंत्री जी ने कहा है कि दसवीं और बारहवीं की जो परीक्षाएं हैं, ध्यान से सुनना, वो रद्द हो चुकी हैं। ठीक है दोस्तों, दसवीं और बारहवीं परीक्षाएं क्या है, कैंसिल हो चुकी हैं, रद्द हो चुकी हैं। ये न्यूज़ जो है दोस्तों, अब कई लोग कह रहे हैं कि ये न्यूज़ पक्की है क्या सर? बिल्कुल पक्की है, हंड्रेड परसेंट पक्की है। जो न्यूज़ पक्की होती है ना, वही मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। मुझे वो आदत नहीं है कि मैं व्यूज़ बढ़ाने के लिए कुछ भी आपको झूठ मूठ बता दूँ और आप लोग बस वीडियो को वायरल कर दो, ठीक है ना। मुझे उससे कोई लेना देना नहीं है, मुझे उससे लेना देना है कि चाहे आप दो ही लोगों तक जानकारी पहुँचे, लेकिन जो जानकारी पहुँचे ना वो बिल्कुल सटीक पहुँचनी चाहिए। तो दसवीं और बारहवीं के एग्जाम्स जो है ऑफिशियली कैंसिल कर दिए गए हैं दोस्तों। तो आप लोग जो हैं, आप लोग अब रिलैक्स कर सकते हैं स्टूडेंट्स, ठीक है ना। आप लोगों की जो मेहनत थी और काफ़ी यूट्यूबर्स ने भी जोर लगाया, ठीक है ना, अलग अलग वीडियोस बनाई ताकि RBSE जो है उसके बारे में अवोक हो सके, तो उसकी वजह से आपके जो एग्जाम्स है वो कैंसिल हो चुके हैं। इसी बात पे वीडियो पे एक लाइक तो आपका बनता है, फटाफट लाइक कर दो, ठीक है ना। तो दसवीं बारहवीं के जो भी स्टूडेंट्स हैं, अब कई लोगों को डाउट आ रहा है सर किन किन को प्रमोट किया। भाई देखो, बारहवीं का मतलब वो नहीं होता कि आप बारहवीं नॉन मेडिकल से कर रहे हो या मेडिकल से कर रहे हो। बारहवीं का मतलब है तीनों को कर दिया, आर्ट्स, कॉमर्स और साइंस तीनों को ही प्रमोट कर दिया है, ठीक है ना। तो इसमें कोई डाउट रखने वाली बात नहीं है। अब जो बारहवीं के स्टूडेंट है ना, उन्हें कोई परीक्षा नहीं देनी है, आपकी मार्कशीट आ जाएगी, जैसे CBSE भेजेगा वैसे आपकी मार्कशीट आ जाएगी। दसवीं के बच्चे हैं उनके लिए भी गुड न्यूज़ है, उन्हें अब दसवीं की परीक्षा नहीं देनी है। अब बच्चों आप लोग सीधा इलेवंथ में बैठोगे, ठीक है ना। इलेवंथ में अब आप अपना सब्जेक्ट चूज करना कि आपको क्या सेलेक्ट करना है। आप आर्ट्स में इंटरेस्टेड हो, आप कॉमर्स में इंटरेस्टेड हो, या फिर आप साइंस के अंदर इंटरेस्टेड हो, ठीक है ना। अपनी मर्जी से लेना, किसी के दबाव में आके नहीं लेना सब्जेक्ट, अपनी मर्जी से लेना। अब देखो दोस्तों, CBSE ने जैसा कहा था कि नाइन्थ, टेंथ और इलेवंथ के बेस पे हम लोग मार्क्स लगा के ट्वेल्थ की जो है डीएमसी बना देंगे, ठीक है ना। लेकिन राजस्थान बोर्ड ने इसका कोई भी अपडेट नहीं दिया है कि हम लोग प्रमोट कैसे करें। ये न्यूज़ आपको शो करने वाली लग सकती है कि प्रमोशन अभी तक अटका हुआ है। अटकने का मतलब ये नहीं है दोस्तों कि आप लोग प्रमोट नहीं हुए, बिल्कुल आपके एग्जाम्स तो कैंसिल हो चुके हैं, ये तो तरोताज़ा न्यूज़ है, एग्जाम्स कैंसिल हो चुके हैं, ठीक है ना। लेकिन दोस्तों अब भी क्या है, बोर्ड ने ये फैसला नहीं लिया है कि प्रमोट कैसे करें। क्या आपकी जो हाफ ईयरली एग्जाम्स हुए थे उनके बेस पे करें, या स्कूल के एवरेज बेस पे करें, या फिर नाइन्थ टेंथ इलेवेंथ वालों को बेस पे ट्वेल्थ की डिग्री बनाएं, या फिर जैसे जो टेंथ वाले हैं उनकी एट और नाइन्थ के बेस पे टेंथ की डिग्री बनाएं। ये अभी फाइनल नहीं हुआ है, जबकि CBSE ने फाइनल कर दिया था कि नाइन्थ टेंथ और इलेवेंथ के बेस पे ही हम लोग डिग्री बनाएं। तो जहाँ तक मुझे लगता है ना दोस्तों, हो सकता है कि आपके नाइन्थ टेंथ और इलेवेंथ के बेस पे ही बनाए, क्योंकि देखो CBSE के कदमों पर ही चल रहा है RBSE, ठीक है ना। उन्होंने एग्जाम कैंसिल किए, इधर एग्जाम कैंसिल, उन्होंने अपडेट दिया था, मीटिंग ली थी, इन्होंने अपडेट दिया, मीटिंग ले ली, ठीक है ना। अब आप लोग दो तीन दिन तो आराम से रेस्ट कर सकते हो, क्योंकि दोस्तों देखो प्रमोशन करेंगे तो दो से तीन दिन का जो समय है वो तो लग जाएगा इनको मीटिंग करने में, ठीक है ना। मीटिंग करेंगे, उसके बाद ये लोग डिसाइड करेंगे कि किस तरह से आपको प्रमोट किया जाएगा, वो भी मैं आपको वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। जैसे ही न्यूज़ आती है मैं आपको बता दूंगा सबसे पहले कि आपको प्रमोट कैसे किया जाएगा।
क्लियर दोस्तों? तो प्रमोट कैसे किया जाएगा ये अभी तक इनका कोई फाइनल नहीं हुआ है। बाकी हाँ, ये फाइनल है, ये बिल्कुल फाइनल है दोस्तों, आप लोग मान सकते हो 101% ये फाइनल है कि आप लोगों को जो है प्रमोट कर दिया गया है। टेंथ वाले स्टूडेंट्स अब इलेवंथ में हो गए हैं और ट्वेल्थ वाले स्टूडेंट अब कॉलेज वाले हो गए हैं, सीनियर हो गए हो भाई अब आप लोग तो, ठीक है ना, वो अब लोग कॉलेज के अंदर हो चुके हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये अपडेट बिल्कुल सत्य अपडेट है, बिल्कुल फैक्चुअल अपडेट है, ठीक है ना। अब कई लोगों के मन में डाउट है कि ऐसा थोड़ी ना हुआ है, एग्जाम्स कैंसिल नहीं हुए, बिल्कुल एग्जाम्स कैंसिल हुए हैं, ठीक है ना। ऑफिशियली मैं आपको बता रहा हूँ एग्जाम्स कैंसिल हो चुके हैं। अब भाई देखो, आपको घर बैठे हुए को पता है क्या ज़्यादा, शिक्षा मंत्री ज़्यादा आपको पता है क्या कि एग्जाम्स कैंसिल हुए नहीं हुए? जब उन्होंने बोल दिया कि हुए हैं तो जाहिर सी बात है हुए हैं, ठीक है ना। और केंद्रीय शिक्षा मंत्री जो हैं वो तो अपने जो रमेश पोखरियाल जी हैं वो उनकी तो तबीयत डाउन है, उनकी तरफ से अभी कोई अपडेट नहीं आया है। और वैसे भी अपडेट तो अब आ चुके हैं, CBSE ने अपडेट दे दिया, RBSE ने अपडेट दे दिया, तो काफ़ी सारे स्टूडेंट जो आशा की किरण लेके यूँ बीच में लटके हुए थे कि एग्ज़ाम होंगे या नहीं होंगे, उनको काफ़ी बड़ी राहत मिली है। यहाँ पे CBSE के कम से कम 10 लाख से ज़्यादा बच्चे और RBSE के 5 लाख से ज़्यादा बच्चे जो हैं वो वेट कर रहे थे कि एग्ज़ाम होंगे या नहीं होंगे, क्योंकि देखो फाइनल फैसला हो जाए ना तो बच्चे आगे बढ़ सकते हैं। किसी को गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करनी है, मान लो ट्वेल्थ के बाद में वो गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहा है तो वो इस तरफ बढ़ पाएगा, टेंथ के बाद बच्चे इलेवंथ की तरफ बढ़ पाएंगे, ठीक है ना। अब इसको भी एग्जाम में लटका दिया, इसको भी लटका दिया, तो बच्चे आगे नहीं बढ़ पा रहे थे। तो दोस्तों टीचर्स की मेहनत रंग लाई है, आप लोगों को प्रमोट कर दिया गया है। फाइनली ये फैसला जो है वो फाइनल हो चुका है, ठीक है ना दोस्तों। तो इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कर दो दोस्तों, इसी गुड न्यूज़ के ऊपर एक लाइक तो बनता है, ठीक है ना। आपने देखा होगा मैंने तीन वीडियो बनाई है बोर्ड की, सारी सारी फैक्चुअल है और रियल वीडियो है, जो मैंने एक एक बात कही है वो सारी सारी रियल है, ठीक है ना। तो इस बात पे दोस्तों like share subscribe and comment. और दोस्तों व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं, लिंक के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लें। और हाँ, वीडियो को कितना शेयर करोगे हम देखते हैं आज शाम तक कि आप लोग कितना प्यार देते हैं इस वीडियो पे, इस अच्छी न्यूज़ पे। दोस्तों शेयर चाहे करो चाहे ना करो, लेकिन मेरा मेन मकसद है कि इस न्यूज़ को सभी लोगों तक पहुंचाना, ठीक है ना। तो आप लोग थोड़ा सा सहयोग दें, वीडियो को शेयर करते रहें और लोगों तक न्यूज़ पहुंचाते रहें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।